हम बात कर रहे हैं ITC की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो ITC में हमको 2% तक की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने के लिए मिली है। हालांकि market में भी गिरावट थी तो उसका इम्पैक्ट हमको ITC पर नज़र आया। और इस हमने डिस्कस भी किया था इससे पहले कि 338 340 का लेवल जहां से स्टॉक ने रिजेक्शन दिखाया है इसके तगड़े रेजिस्टेंस का काम करेगा। और हम देख सकते हैं दोस्तों, स्टॉक ने एग्जैक्ट उसी लेवल से हमको रिजेक्शन दिखाया है, गिरावट देखने के लिए मिल रही है। लेकिन एक दफ़ा ITC के चार्ट पैटर्न पे हम नज़र डालें, ITC के चार्ट पैटर्न पर एक दफ़ा नज़र डालें तो देखिए दोस्तों चार्ट पैटर्न को, एक जंप आया 330 332 के लेवल से रिजेक्शन लेकर गिरावट दिखाई, इस लो को ब्रेकडाउन नहीं कर पाया। अगेन जंप अगेन गिरावट, तो इस लो को ब्रेकडाउन नहीं कर पाया। बाउंस बैक के साथ अपने हाई को ब्रेकआउट। यहाँ से अब ITC जहाँ ट्रेड कर रहा है इसका इमीडिएट सपोर्ट एरिया है 430 428 का लेवल, एक इसका इमीडिएट सपोर्ट एरिया है। नेक्स्ट सपोर्ट और तगड़ा सपोर्ट रहेगा 420 का लेवल। स्टॉक ने गिरावट के बाद इसी लेवल पर सपोर्ट लिया और बाउंस बैक के साथ अपने हाई को ब्रेकआउट किया, तो ये तगड़ा सपोर्ट रहेगा। 420 के लेवल का ब्रेकडाउन कर गया तो वैसे कंडीशन में अगेन 408 से लेके 400 तक का फॉल फिर हमको ITC में देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन अब यहाँ ब्रेकआउट के चांस ज़्यादा बन रहे हैं। चार्ट पैटर्न भी हम देख रहे हैं दोस्तों, हमको हायर हाई देखने के लिए मिल रहा है, लगातार तेज़ी अब बता रहा है। हमको अब इंतज़ार करना है उसी दिन का जिस दिन ये हाई इसका ब्रेकआउट होगा। 438 440 का लेवल के ब्रेकआउट का हमको इंतज़ार करना है। जिस दिन भी ये हाई ब्रेकआउट हो गया उसके बाद बड़ी बाइंग बड़ा जंप ITC में देखने के लिए मिल सकता है, फिर लगातार तेज़ी दिखाता हुआ नज़र आ सकता है। इमीडिएट टारगेट अपना रहेगा 440 का लेवल, इसको ब्रेकआउट कर गया तो नेक्स्ट टारगेट 460 और इस बाउंस बैक के साथ 480 तक के टारगेट ITC में हमको शॉर्ट टर्म में देखने के लिए मिल सकते हैं। पहले हमको देखना है कि ईरान इसराइल के वार के चलते market क्या रिएक्ट करता है।
अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।
वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है।